अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Ali from MASTECH. दोस्तों, जैसे जैसे सेलफोन्स में कंपटीशन बढ़ रहा है, वैसे वैसे सेलफोन से जुड़ी हुई चीज़ों का भी कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। मतलब आपको रोज़ नई कोई नई प्रोडक्ट देखने को मिल जाती है। अब इससे पहले हमने काफ़ी सारी ब्लूटूथ जो है अपने चैनल पर कवर की, लेकिन आज हम करने जा रहे हैं इसी तरह की एक नई प्रोडक्ट का review जो कि पाकिस्तानी मार्केट में अभी ऑफिशियली लॉन्च की गई है। haylou जो कि Xiaomi का सब ब्रांड है, उसकी तरफ से ये प्रोडक्ट निकल कर आती है haylou GT1 Pro, जिसकी रिटेल प्राइस पाकिस्तानी मार्केट में चार हज़ार रखी गई है और ये ब्लूटूथ की रेंज का कुछ बजट रेंज बनता है। आज के इस वीडियो में देखते ये हैं कि यहाँ पर कैसी क्वालिटी रखी गई है, साउंड क्वालिटी कैसी निकल कर आती है और बॉक्स में क्या कंटेंट मिलते हैं। और पाकिस्तानी मार्केट में इसकी जो रिटेल प्राइस है वो चार हज़ार ऑनलाइन आपको देखने को मिल रही है और अगर आप परचेज़ करना चाहें तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। सो इस वीडियो का एंड तक देखिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इन फ्यूचर आपको मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके नोटिफिकेशन बार में मिल सके। तो ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, haylou GT1 Pro का बॉक्स हमें इस शेप में मिल जाता है, जहां सिल्वर कलर टोन रखा गया है, मॉडल को मेंशन किया गया है और ऊपर आपको चार्जिंग केस और airdots देखने को मिल रहे हैं। TWS earbuds को मेंशन किया गया है। रियर साइड पर कुछ की स्पेसिफिकेशन भी है, अगर कैमरा सही तरह फोकस कर पाए, क्योंकि बहुत लाइटर सा प्रिंट हुआ हुआ है। और मॉडल नंबर को मेंशन किया गया है। यहाँ एयरफोन्स की स्पेसिफिकेशन सबसे ऊपर मेंशन की गई है, जहाँ पर चार्जिंग टाइम जो है वो डेढ़ घंटे का, मतलब अगर आप पावर बैंक में लगाते हैं तो डेढ़ घंटे में चार्ज हो जाएंगे। और कॉलिंग टाइम ये है कि साढ़े तीन घंटे आपको ईच एक आपको एयरबड जो है, airdots जो है वो आपको टाइम दे देता है। और चार्जिंग इनपुट जो है वो लेता है पाँच एम्पेयर की, मतलब पाँच वाट की चार्जिंग लेता है, हंड्रेड एम एच का, मतलब आपको पाँच वाट की यहाँ पर चार्जिंग देखने को मिल जाएगी। चार्जिंग केस की भी स्पेसिफिकेशन को मेंशन किया गया है, जहाँ उसके इनपुट को मेंशन किया गया है कि ये पाँच वाट पर चार्ज होगा। आउटपुट भी आपको पाँच वाट की अगर कोई फ़ोन आप चार्ज करना चाहें तो आप चार्ज कर सकते हैं। चार्जिंग टाइम की बात की जाए तो साढ़े तीन घंटे में यहाँ पर मेंशन किया गया है कि इसका जो पावर बैंक है वो चार्ज होगा। और पावर बैंक आठ सौ एम एच का है, पाँच वाट पर पावर बैंक जो है वो आपको चार्ज करना होगा। और इस रेंज के अंदर मैंने अब तक जितनी भी ब्लूटूथ को चेक किया है वहाँ पर हमें कुछ तीन सौ साढ़े तीन सौ का पेयर मिल रहा होता है, एम एच का हमें चार सौ एम एच मैक्सिमम मिलता है। तो यहाँ पर एक पावर बैंक की अच्छी कैपेसिटी निकल कर आती है। दूसरी साइड पर कुछ और की स्पेसिफिकेशन को मेंशन किया गया है, जहां पर I P five x को भी मेंशन किया गया है कि मतलब अगर आपको कोई चींटी वीटे पड़ जाते हैं, बारिश में भी अगर आप यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इशू देखने को नहीं मिलेगा। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो आप बार बार अगर चार्ज करते हैं, पावर बैंक के साथ चार्ज करते हैं, चार्ज करते हैं या पावर बैंक को एक दफ़ा चार्ज करते हैं तो पच्चीस घंटे की बैटरी टाइमिंग को मेंशन किया गया है। बैटरी इंडिकेटर्स को भी मेंशन किया गया है जो कि पावर बैंक में दिए गए हैं। स्मार्ट टच जो कि आपके एयरबड्स में मिलता है, यहाँ आपको फिजिकल बटन कोई नहीं मिलेगा, आपको जस्ट स्मार्ट टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन भी देखने को मिलेगी, वो आगे हम जाके बात करते हैं। ब्लूटूथ वायरलेस 5.0 को भी मेंशन किया गया है। तो ये तो बात होगी बॉक्स की। बॉक्स को ओपन करते हैं तो ओपन करते ही हमें एक ब्लैक कलर का बॉक्स मिलता है जो कि मैट फिनिशिंग में रखा गया है। और बॉक्स को ओपन करते हैं अब बॉक्स को ओपन करने के बाद सबसे ऊपर हमें ये पावर बैंक देखने को मिल रहा है जो कि इस शेप में रखा गया है। अब इसको साइड पे रख लेते हैं। उसके बाद हम कुछ पहले बॉक्स की एक्सेसरीज़ की बात करते हैं। तो यहाँ पर अच्छी बात यह है कि हमें एक केबल मिल जाती है जो कि REDMIAIR DOTS में देखने को नहीं मिलती, अमूमन नहीं देखने को मिलती। तो यहाँ एयर टिप्स भी रखे गए हैं, एक्स्ट्रा आपको एयर टिप्स मिल जाते हैं। अगर आपका ये गंदा हो जाता है एयर टिप्स तो वो भी आप लगा सकते हैं, जिसकी जो क्वांटिटी है वो कान के साइज़ के हिसाब से रखी गई है। और चार आपको यहाँ पर एयरबड्स देखने को मिल जाते हैं जो कि एक्स्ट्रा रखे गए। उसके अलावा आपको यहाँ पर एक केबल मिल रही है, केबल को भी मैं ओपन करता हूँ और ये माइक्रो यूएसबी की कनेक्टिविटी की केबल रखी गई है जिसकी क्वालिटी ठीक है, एवरेज निकल कर आती है। उसके अलावा आपको यह इस तरह की पैकिंग मिल रही है। फिर आपको कुछ यहाँ पर पेपर वर्क देखने को मिल जाता है जो कि यूज़र मैनुअल गाइड होती है। बॉक्स को हम साइड पे कर लेते हैं, सामने ले आते हैं पावर बैंक को। सबसे ऊपर haylou का आपको लोगो मिल जाता है। पावर बैंक को ओपन करते हैं तो ये है haylou के airdots, एयरबड्स भी कह सकते हैं आप। यहाँ पर लेफ्ट और राइट को भी मेंशन किया गया है और एयरबड्स को हम बाहर निकालते हैं। और यहाँ अगर बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो मैट फिनिशिंग में रखी गई है। रियर साइड पर माइक्रो यूएसबी की कनेक्टिविटी है और यहाँ पर आपको बैटरी इंडिकेटर्स भी मिल रहे हैं जो कि मेंशन कर रहे होते हैं कि पावर बैंक कितना चार्ज है कितना नहीं, क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छी बात लगी। और अंदर की साइड पर आपको यहाँ पर टर्मिनल्स देखने को मिल रहे हैं जो कि airdots को चार्ज करेंगे। और वेट की बात की जाए तो जो पावर बैंक का वेट है वो राउंड अबाउट एवरेज यहाँ पर अगर मैं हिसाब लगा सकूँ तो कुछ 45 से 50 ग्राम के निकल कर आता है। अब बात कर लेते हैं कुछ airdots की, तो यहाँ भी आपको मैट फिनिशिंग में देखने को मिल रहे हैं। कुछ स्टिकर्स को लगाया गया है ताकि ये बाद में अगर आप चार्ज करना चाहें तो इसको जब नए लेते हैं तो ये स्टिकर्स आपको लगे हुए होते हैं। स्टिकर्स को मैं उतार लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको लेफ्ट और राइट की भी ब्रांडिंग देखने को मिल रही है और साथ के साथ आपको यहाँ पर टर्मिनल्स देखने को मिल रहे हैं। रबराइज यहाँ पर आपको एयर टिप्स देखने को मिलते हैं। एयर टिप्स को हम निकालते हैं, एयर पीस को देखते हैं तो यहाँ पर आपको एक जाली भी देखने को मिल रही है जिसकी वजह से कोई डस्ट वस्ट नहीं जा सकती। उसके ऊपर आपको एक माइक मिल रहा है और यहाँ भी आपको एक माइक देखने को मिल जाता है। तो अब इसको हम पहले एक्टिवेट करते हैं, कनेक्ट करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं कि साउंड क्वालिटी हमें कैसी देखने को मिल जाती है। वेल, दोस्तों, अब haylou GT1 Pro को मैं कनेक्ट कर चुका हूं और यहाँ मुझे जो एक्स्ट्रा पॉइंट, जो बेटर पॉइंट लगे वो ये है कि आपको 800 सौ एम एच का एक पावर बैंक मिल जाता है जो कि रिवर्सेबल चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है और बैटरी इंडिकेटर्स भी देखने को मिल जाते हैं। चार हज़ार रुपये की रेंज में अभी तक मुझे कोई भी ऐसी ब्लूटूथ नज़र नहीं आई जिसका आठ सौ एम एच का पावर बैंक हो जिसके बाहर पर हमें बैटरी इंडिकेटर्स देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ड्राइवर की बात की जाए तो सेवन पॉइंट टू एम एम का डायनामिक ड्राइवर लगाया गया है जिसकी वजह से आपकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। bluetooth 5.0 की देखने को मिल रही है। 20 मीटर रेडियस एरिया में आप कॉलिंग सुन सकते हैं। माइक की क्वालिटी की बात की जाए तो रशी एरिया में कोई नॉइस कैंसलेशन तो यहाँ नहीं दिया गया, लेकिन थोड़ा सा नॉइस मुझे फील हुआ। ओवरऑल जो इनपुट साउंड था इसका, जो मुझे कॉल सुनने का वॉल्यूम था वो काफ़ी बेटर देखने को मिला। फिटिंग की बात करूँ तो यार जिम में भी अगर यूज़ करते हैं आप, मतलब जिम में जाना चाहते हैं और आपको म्यूज़िक सुनना है तो फिटिंग बहुत अच्छी निकल कर आती है। मतलब आपको ये अगर ब्लूटूथ लगा के आप जितनी मर्जी मूवमेंट कर लें, ये ब्लूटूथ आपके कान से गिरती नहीं है, जो कि मुझे काफ़ी प्लस पॉइंट लगा। और REDMIAIR DOTS ऐसा ही यहाँ पर साइज़ रखा गया है। और वहीं अगर वेट की बात कर ली जाए तो जो airdots का वेट है, जो एयरबड्स का जो वेट है, वो राउंड अबाउट यहाँ पर 3.3 पर हेडसेट कुछ ग्राम निकल कर आता है, जो कि I think so कि रीजनेबल है, कान में ज़्यादा वेट फील नहीं होता। और इन एयर वाले हमें टिप्स मिलते हैं, जिसकी वजह से ये है कि एयर टाइट हो जाता है। ड्राइविंग में थोड़ा सा केयर कीजिएगा, बस आप एक कान यूज़ कर लीजिएगा ताकि आपको पता हो कि पीछे कौन सी गाड़ी आ रही, कौन सी नहीं आ रही। वहीं अगर साउंड क्वालिटी की बात कर ली जाए तो लेटेंसी रेट आपको यहाँ पर लो लेटेंसी रेट का कोई मॉड तो नहीं मिलता, लेकिन ओवरऑल पबजी के साथ इतना एक्सपीरियंस नहीं था, बाकी गेमिंग के साथ यहाँ पर ठीक रहा। साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो नो डाउट यहाँ पर Redmi Air Dot से थोड़ा सा बेहतर साउंड क्वालिटी देखने को मिला। और एक एक्स्ट्रा चीज़ मुझे जो देखने को मिली वो ये है कि यहाँ पर आपको टच वाला जो पैनल है ये देखने को मिलता है। मतलब अगर आप एक दफ़ा क्लिक करते हैं तो कॉल को रिसीव कर सकते हैं, दोबारा क्लिक करेंगे तो कॉल एंड हो सकती है। और अगर आप म्यूज़िक सुन रहे हैं, एक बार क्लिक करने से पॉज हो जाता है, दो बार क्लिक करने से आप नेक्स्ट भी कर सकते हैं। और अगर आपने रीडायल करना है नंबर को तो आप दो बार क्लिक करेंगे तो जो नंबर आपका लास्ट डायल होगा वो भी रीडायल हो जाता है। और दूसरी चीज़ ये कि आपको ऊपर की साइड पर यहाँ पर एक एलईडी नोटिफिकेशन लाइट भी मिल रही होती है, जो कि मेंशन कर रही होती है कि ये बैटरी लो हो रही है, या अगर जब पावर बैंक में लगाएंगे तो चार्जिंग कनेक्टिविटी को भी शो करेगा कि ये जो है फुल चार्ज हो गया तो फुल हो जाएगी तो ब्लू या ग्रीन लाइट हो जाती है। और जैसे ही आप इसको चार्जिंग पे लगाते हैं तो रेड लाइट को मेंशन करता है। चार्जिंग टाइम जो है वो तकरीबन इन्होंने डेढ़ घंटा लिया चार्ज होते हुए। पावर बैंक ने तकरीबन मेरे से तीन साढ़े तीन घंटे लिए। आठ सौ एम एच का पावर बैंक है, आपको पाँच वाट की चार्जिंग पर चार्ज होता है। यहाँ पर इतना टाइमिंग लगा, लेकिन टाइमिंग ड्यूरेशन की बात करूँ तो यहाँ पर कॉन्टीन्यूसली वीडियोस और ऑडियोज़ अगर आप सुनते हैं तो आपको कॉन्टीन्यूसली तीन घंटे ज़रूर टाइम दे देगा। ढाई से तीन घंटे मेरे पास इसने टाइम दिया। अब मेरा एक्सपीरियंस यहाँ से थोड़ा सा बेटर होगा Redmi Air Dot से। और प्राइस वाइज भी अगर देखूँ तो यार Redmi Air Dots को काफ़ी कंपटीशन देता है haylou का ये gt1 Pro, आ, बाकी स्पेसिफिकेशन के हिसाब से भी और ऑडियो और म्यूज़िक के हिसाब से भी काफ़ी बेटर निकल कर आता है। अब ये था मेरा पर्सनल ओपिनियन। ओवरऑल आपका अगर आप यूज़ कर रहे हैं इस तरह की प्रोडक्ट को तो आप भी अपना ओपिनियन जो है वो कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। मेरे ओपिनियन में टेन बाई टेन इस प्राइस रेंज के अंदर अगर देखा जाए तो साउंड लवर्स के लिए ये एक अच्छी चॉइस निकल कर आती है। सो आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई unboxing, किसी नए review, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाज़त। मैं हूं अली अब्बास MASTECH से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।
फिर दस मिनट तक खींच।